Hello students, Rajasthan land revenue act 1956 पर हम बात कर रहे थे। लास्ट क्लास में हमने appeal reference revision and review की क्लास स्टार्ट करी थी, जिसमें हमने appeal से रिलेटेड प्रोविज़न कंप्लीट कर लिए थे। सेक्शन 74 से लेकर सेक्शन 81 तक हम बात कर चुके हैं जो appeal से रिलेटेड है आपके। आज हम बात करते हैं सेक्शन 82 से लेकर 87 के बारे में और इस टॉपिक को ख़त्म करते हैं। ठीक है, सेक्शन 82 जो है वो है आपका Reference से रिलेटेड, यानी कि निर्देशन से संबंधित। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। सेक्शन 82 आपका बात करता है अभिलेख एवं कार्यवाहियाँ मंगाने और राज्य सरकार या बोर्ड की, बोर्ड से मतलब है यहाँ पर राजस्व बोर्ड, रेवेन्यू बोर्ड को निर्देश, निर्देशन करने की शक्ति। It means power to call for records and proceedings and reference to state government और बोर्ड। ठीक है, तो अभिलेख और कार्यवाहियाँ मंगाने की और राज्य सरकार या बोर्ड की निर्देशित करने की शक्ति। तो यहाँ पर न्यायालय को विधि के अनुसार देखिए अपना निर्णय देना होता है। जहाँ किसी मामले में विधि की वैधानिकता के बारे में, चाहे वो विधि प्रथागत नियम है या अधिनियम है या कोई अध्यादेश है, उसके विषय में जहाँ पर कोई सा भी थोड़ा सा भी डाउट अराइज होता है तो वाद के अंतिम निर्णय से पहले उसका समाधान करना आवश्यक हो जाता है। क्योंकि देखिए ऐसा ना किए जाने से न्याय के सिद्धांत के विफल होने की संभावना बढ़ जाती है। इस धारा में निम्नलिखित तीन प्राधिकारियों को अभिलेख मंगवाने और उसे निर्देशित करने की शक्ति दी गई है। पहला प्राधिकारी है आपका कलेक्टर, दूसरा है भू अभिलेख निदेशक और तीसरा है आपका बंदोबस्त आयुक्त यानी कि सेटलमेंट कमिश्नर। ये तीनों प्राधिकारी जो हैं, ये तीनों प्राधिकारी अपने अधीनस्थ किसी जो भी उनके अधीनस्थ है, उनके अंडर कोई राजस्व न्यायालय है, राजस्व प्राधिकारी है, उनके दिए द्वारा दिए जाने वाले विनिश्चय, जो उनके द्वारा दिया जाने वाला विनिश्चय है या किसी मामले की कार्यवाही है या उनके द्वारा कोई पारित आदेश है, उनका विलेख उसकी वैधता का औचित्य के संबंध में अपना समाधान करने के लिए मंगवा सकते हैं और उसकी जांच कर सकते हैं। तो ये जो तीनों ही प्राधिकारी हैं, इनके अंडर को जो भी राजस्व अधिकारी है, राजस्व प्राधिकारी है या जो राजस्व न्यायालय है, उनसे रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स को ये मंगवा सकते हैं और उनकी जांच कर सकते हैं। क्लियर हो गई बात। अब बात आती है कि इन्होंने मंगवा लिया, इन्होंने जांच कर ली। अब जांच करने के बाद यदि मान लीजिए अधीनस्थ जो न्यायालय या प्राधिकारी जो था, अधीनस्थ जो राजस्व न्यायालय या कोई राजस्व प्राधिकारी द्वारा की गई कोई भी कार्यवाही या कोई पारित आदेश में परिवर्तन करने की आवश्यकता है, इनको ऐसा लगता है कि उसमें चेंजेस किए जाने हैं या फिर उसको रद्द किया जाना है, तो उस मामले को वह अपना मत को व्यक्त करते हुए निर्देशित करेंगे। तो जैसा भी उनका मत होगा उसको व्यक्त करते हुए वो उस मामले को क्या करेंगे, रेफर करेंगे। यदि मामला न्यायिक प्रकृति का है या बंदोबस्त से संबंधित है तो उसे राजस्व बोर्ड मंडल को निर्देशित किया जाएगा। देखिए अगर मामला न्यायिक प्रकृति का है, अब न्यायिक प्रकृति के बारे में हम लास्ट क्लास में पढ़ चुके हैं कि इस अधिनियम के पर्पज से न्यायिक प्रकृति के मामले कौन से माने जाएंगे, ठीक है ना, जो राजस्व से संबंधित होंगे हम देख चुके हैं लास्ट क्लासेस में। और ये सामान्य चीज़ें नहीं है। ये जो इस अधिनियम में जो न्यायिक प्रकृति के मामले हैं वो मामले हम पहले पढ़ चुके हैं लास्ट क्लासेस में, जब हमने देखा था कि इस अधिनियम के पर्पज़ के लिए न्यायिक मामले होते हैं, ठीक है ना। तो वो जो राजस्व से संबंधित मामले हैं आपके, ये हम देख चुके थे, अथवा बंदोबस्त से संबंधित मामले हैं, सेटलमेंट से संबंधित जो केसेज है वो सारे किसके पास भेजे जाएंगे, किसको रेफर किए जाएंगे, वो रेफर किए जाएंगे राजस्व मंडल को। और यदि मामला मान लीजिए गैर न्यायिक प्रकृति का है, यानी कि इस अधिनियम के पर्पज से संबंधित नहीं है, तो इसको किसको रेफर करेंगे, राज्य सरकार को रेफर किया जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से ये पैराग्राफ आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात कहता है, दूसरा नेक्स्ट पैराग्राफ कहता है कि ऐसे ऐसे निर्देशन में कार्यवाही करने के बाद राजस्व मंडल या राज्य सरकार द्वारा दिए गए निर्णय के अनुसार अधीनस्थ न्यायालय द्वारा उस मामले में कार्यवाही की जाएगी। यानी कि Reference के बाद में रेवेन्यू बोर्ड या राज्य सरकार को जैसे भी मामला जिसको भी दिया गया है उसके आदेश के अकॉर्डिंग ही आगे प्रोसीडिंग कंप्लीट की जाएगी। फिर बात आती है कि निर्देशन के लिए अधिनियम में समय अवधि का प्रावधान नहीं है, कोई टाइम लिमिटेशन नहीं बता रखी है। किसी भी मामले में निर्देशन की कार्यवाही पक्षकारों को सुनवाई का अवसर दिए बिना नहीं की जा सकती। हालांकि समयावधि का उल्लेख नहीं है, लेकिन फिर भी पार्टीज को जो है वो राइट टू हियरिंग तो देना ही होता है, उसके बाद ही कार्यवाही आगे की जाती है। अब हम बात करते हैं पुनरीक्षण के बारे में, ठीक है ना। अब पुनरीक्षण से संबंधित जो मैटर है आपका वो बता रखा है आपका सेक्शन 83, सेक्शन 83 यहाँ से आपका स्टार्ट है। पुनरीक्षण से संबंधित आपका ये मैटर है। सेक्शन 83 बात करता है power of government to call for records and revise orders, ठीक है। तो ये आपका बात करता है Revision के बारे में। तो राज्य सरकार के अभिलेख मंगवाने और आदेशों को पुनरीक्षित करने की शक्ति, क्लियर। किसी भी गैर न्यायिक मामले में संबंधित कार्यवाही जो बंदोबस्त से संबंधित नहीं है तो कहाँ जाएगी, राज्य सरकार के पास जाएगी, हमने पढ़ा था। तो राज्य सरकार ऐसी कार्यवाहियों के जो कि बंदोबस्त से संबंधित नहीं है, जो गैर न्यायिक मामले हैं इस अधिनियम के तहत, उनको राज्य सरकार उनके अभिलेख यानी कि उनके रिकॉर्ड्स मंगवा सकती है और जैसा भी राज्य सरकार उचित समझे वैसा आदेश पारित कर सकती है। भूमि आवंटन का मामला हो, अवैध कब्जे का नियमन गैर न्यायिक मामले हैं और ऐसे मामलों में राज्य सरकार को पुनरीक्षण के लिए आवेदन किया जा सकता है कि वो रिव्यू करे इसको। लेकिन तहसील द्वारा पारित भवन जब्ती का आदेश एक न्यायिक मामला है, ध्यान रखिए, जिसमें राजस्व बोर्ड को पुनरीक्षण की शक्ति प्राप्त है। तो मामला कहाँ जाएगा, रेवेन्यू बोर्ड के पास। इस अधिनियम के पर्पस के तहत हो तो वो कहाँ जाएगा, राजस्व बोर्ड के पास। और उससे इतर हो, यानी कि जो आपका गैर न्यायिक मामला हो इस अधिनियम के तहत या बंदोबस्त से संबंधित नहीं है तो मामला कहाँ जाएगा, राज्य सरकार के पास। तो इस प्रकार स्पष्ट भी है कि जिन मामलों में appeal की जा सकती है उनमें पुनरीक्षण नहीं हो सकता। ये बात ध्यान रखने योग्य है कि जिन मामलों में appeal की जा सकती है उनमें पुनरीक्षण नहीं हो सकता। इसके अलावा पुनरीक्षण के लिए आवेदन करना पक्षकार का अधिकार नहीं है, ध्यान रखिए, बल्कि क्या है, ये न्यायालय का विवेकाधिकार है।
अब हम बात करते हैं सेक्शन 84 की। सेक्शन 84 आपका बात करता है बोर्ड की, यानी कि रेवेन्यू बोर्ड की अभिलेख मंगवाने और आदेशों को पुनरीक्षित करने की शक्ति। 83 तो बात कर रही थी राज्य सरकार के पुनरीक्षण पुनरीक्षण की शक्ति के बारे में, और 84 बात कर रहा है आपका रेवेन्यू बोर्ड की पुनरीक्षण शक्ति के बारे में। तो यहाँ पर बोर्ड क्या कर सकता है कि जो मामले बंदोबस्त से संबंधित है या इस अधिनियम के तहत न्यायिक प्रकृति के हैं, राजस्व मंडल को उनके पुनरीक्षण की शक्ति प्राप्त है। ठीक है, उनके Revision पावर इनके पास है। अब निम्नलिखित मामलों में राजस्व मंडल अभिलेख मंगा सकता है और पुनरीक्षण की कार्यवाही कर सकता है। किन मामलों में कर सकता है वो? फर्स्ट, निर्णय देने वाले न्यायालय को या राजस्व अधिकारी को किसी मामले में मान लीजिए क्षेत्राधिकार नहीं है, फिर भी उसने क्षेत्राधिकार का प्रयोग किया है, तो राजस्व मंडल उस मामले को अभिलेख अपने पास मंगवा सकता है और Revision कर सकता है। दूसरी चीज़ कि निर्णय देने वाले न्यायालय प्राधिकारी का मामला सुनने का क्षेत्राधिकार है, लेकिन उसने क्षेत्राधिकार का प्रयोग न करने की चूक की है, मतलब उसने उसको सुना नहीं या किसी और के पास भेज दिया, इस तरह से। थर्ड, उसने अपने आ, उसका उपयोग नहीं करा। थर्ड, निर्णय देने वाले न्यायालय प्राधिकारी द्वारा क्षेत्राधिकार का प्रयोग करते समय अवैध कृत्य किया गया है मान लीजिए, या तात्विक अनियमितता बरती गई है, बहुत ही फैक्चुअल इरेगुलरिटी बरती गई है उसके द्वारा, जिस मामले में राजस्व बोर्ड को appeal नहीं हो सकती, केवल उनमें ही राजस्व बोर्ड द्वारा पुनरीक्षण शक्ति का प्रयोग किया जा सकता है। जहाँ भाई देखिए, जहाँ जिस मैटर में रेवेन्यू बोर्ड को appeal हो जाती है तो appeal ही की जाएगी, रेफ ये Revision नहीं होगा। लेकिन जिन मैटर्स में appeal नहीं होती है उन्हीं मामलों में Revision होगा, अन्यथा नहीं। शंकरलाल वर्सेस उमेश सिंह का जो मामला है आपका 1993 का, इसमें निर्णय दिया गया कि पुनरीक्षण न्यायालय का अधिकार है और जहां राजस्व मंडल इस नतीजे पर पहुंचता है कि निचले न्यायालय द्वारा गंभीर अनियमितता बरती गई है, तो राजस्व मंडल को ये पावर है कि वह अभिलेख मंगवा सकती है, उसकी जांच कर सकती है और अनियमितता को ठीक कर सकती है। क्लियर। सेक्शन 84 ए जो अंतरिम आदेश के विरुद्ध पुनरीक्षण की का कार्य नहीं होगा, ये बताता है आपको, ठीक है ना, कि कुछ मामलों में बताता है कि कुछ मामलों में पुनरीक्षण नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल, अंतरिम आदेश के विरुद्ध कोई पुनरीक्षण प्रस्तुत नहीं होगा, ठीक है ना, तथा ऐसे समस्त बकाया पुनरीक्षण राजस्व अधिनियम संशोधन अध्यादेश के प्रभावशील होने की तिथि से समाप्त हुए माने जाएंगे, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम लोग 85 के बारे में, सुनवाई का अवसर प्रदान करना। सेक्शन 82, 83, 84 के दिन किसी भी पक्षकार को प्रतिकूल रूप से प्रभावित किए बिना, ध्यान रखिए, किसी भी पक्षकार को प्रतिकूल रूप से प्रभावित किए बिना कोई आदेश तब तक मतलब देखिए कहने का मतलब ये है कि सेक्शन 82 एटी थ्री और एटी फोर तीनों ही क्या कहते हैं कि किसी भी पक्षकार को प्रतीक रूप मूल रूप से प्रभावित करने वाला कोई भी मामला उस व्यक्ति को सुनवाई का अवसर दिए बिना विनिश्चित यानी कि डिसाइडेड नहीं किया जाएगा। नैसर्गिक न्याय के सिद्धांतों के अनुसार प्रभावित पक्षकार को सुनवाई का अवसर दिया जाना आवश्यक है। राइट टू हियरिंग तो अवेलेबल उसको होगा ही होगा। फिर सेक्शन 85 ए बात करता है राज्य सरकार की पुनरावलोकन की शक्ति के बारे में। यानी ये बात करता है आपका review by the state of government. तो Revision हम ये हमारा कंप्लीट हो गया, अब स्टार्ट हो गया हमारा रिव्यू। जो मामले बंदोबस्त से संबंधित नहीं है या जो इस अधिनियम के तहत न्यायिक प्रकृति के नहीं है, उनमें राज्य सरकार को अधिकार है कि वो अपनी रिव्यू की पावर का प्रयोग कर सकती है। ठीक है, अब राजस्व बोर्ड और अन्य राजस्व न्यायालयों को पुनरावलोकन की शक्ति, तो राजस्व बोर्ड या अन्य राजस्व न्यायालयों को पुनरावलोकन की शक्ति है, किस प्रकार की शक्ति है, ये बात ये बता रखी है आपका सेक्शन 86 में। सेक्शन 86 को हम <clears throat> का सब सेक्शन फर्स्ट जो बात करता है राजस्व मंडल को स्व प्रेरणा से या किसी पक्षकार के द्वारा आवेदन पत्र प्रस्तुत करने पर अपने स्वयं के द्वारा या सदस्यों द्वारा पारित आदेश का पुनरावलोकन करने की शक्ति प्राप्त है। और ऐसे आदेश को विखंडित, वो विखंडित भी कर सकता है, उसमें कुछ चेंजेस चाहे तो वो चेंजेस भी कर सकता है। इसी तरह से सब सेक्शन टू कहता है कि अन्य राजस्व न्यायालय प्राधिकारी को भी सुमोटो से या किसी पक्षकार द्वारा मान लीजिए आवेदन किए जाने पर पुनरावलोकन का अधिकार प्राप्त है, ठीक है ना, वो भी कर सकता है। लेकिन कोई भी राजस्व न्यायालय या प्राधिकारी अपने स्वयं द्वारा पारित आदेश या अपने पूर्वाधिकारी द्वारा पारित आदेश का भी पुनरावलोकन कर सकता है। लेकिन ऐसा करने से पहले यह सुनिश्चित करना होता है कि यदि किसी आदेश में यदि किसी आदेश में परिवर्तन करना है या संप्रेषण करना है या उसे उलटना हो तो हितवत पक्षकारों को नोटिस देना ज़रूरी है। जो भी उससे जुड़े हुए हैं, जो भी उससे जुड़े हुए हैं उनको क्या करना पड़ेगा, आपको नोटिस देना होगा, ठीक है। दूसरी बात, यदि किसी आदेश की appeal की गई है <coughs> या पुनरीक्षण के लिए आवेदन किया गया है तो जब तक वह appeal या पुनरीक्षण कार्यवाही लंबित है तब तक पुनरावलोकन नहीं किया जा सकता। पहले उनका सॉल्व होना ज़रूरी है, ठीक है, वो फाइनल हो जाए उसके बाद किया जा सकता है। तीसरी बात कि पुनरावलोकन का आवेदन पत्र प्रस्तुत करते समय सीपीसी के आदेश 47 और नियम एक में वर्णित आधारों को ध्यान में रखा जाएगा। इनमें से किसी भी आधार पर पुनरावलोकन का आवेदन पत्र प्रस्तुत किया जा सकता है। क्लियर हो गई बात। एक पार्टिकुलर केस लॉ है आपका यहाँ पे, Surjaram versus state of Rajasthan 1994। इस मामले में डिसाइड किया गया कि राजस्व मंडल पुनरावलोकन की कार्यवाही करते समय अपने पहले निर्णय को दोबारा खोलकर कार्यवाही नहीं कर सकता, जहां रिकॉर्ड से कोई गलती प्रतीत नहीं होती है। इसमें आगे यह मत व्यक्त किया गया कि पुनरावलोकन की कार्यवाही में अतिरिक्त साक्ष्य ग्रहण नहीं किया जा सकता।
ध्यान रखिए, पुनरावलोकन कार्यवाही में कभी भी अगर कोई अतिरिक्त साक्ष्य है वो ग्रहण नहीं किया जा सकता। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। ऐसी गलती जो अभी अभिलेख से स्पष्ट नजर आती है केवल उसको ही दुरुस्त किया किया जा सकता है। प्राइम फेसी अगर कोई मिस्टेक है तो केवल उसको ही ठीक किया जा सकता है, अन्य एक्स्ट्रा कोई एविडेंस नहीं जोड़े जा सकते पुनरावलोकन में। अतिरिक्त साक्ष्य के आधार पर निर्णय दोबारा नहीं लिखा जा सकता। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात हुई आपकी। अब बात करते हैं हम लास्ट सेक्शन 87 के बारे में। सेक्शन 87 डिक्लेयर करता है आपका कि भू राजस्व अधिनियम 1956 और हमारा जो काश्तकारी अधिनियम 1955 है उसके अंतर्गत प्रस्तुत सभी प्रकार के आवेदन पत्रों और अपीलों पर लिमिटेशन एक्ट 1908 के प्रावधान लागू होंगे। तो ये इसके एनफोर्सिबिलिटी की बात करता है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा जो है वो ये चैप्टर कंप्लीट हुआ। अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक thank you all of you.